हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Defence Officers Academy के एक और नए इंफॉर्मेटिव वीडियो में। और जैसा कि आप जानते हैं, हमेशा से जब से ये प्रोसेस शुरू हुआ है जिसका नाम है SAINIK SCHOOL E- COUNSELLING की प्रोसेस, तब से मैं आपसे जुड़ा हुआ हूं। शुरुआती राउंड में जैसे ई काउंसलिंग प्रोसेस आगे बढ़ी थी, हमने आपको गाइड भी किया था, कई सारे पेरेंट्स के हमें फोन भी आए थे और उसके बाद एक तरीके से हम इस पे अपनी पोजीशन क्लियर कर चुके थे कि SAINIK SCHOOL E- COUNSELLING में आपको किस तरीके से स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ना है। आज इस वीडियो को आपके सामने लाने का पर्पज ये है कि जो SAINIK SCHOOL की ई काउंसलिंग है वो फिर से एक बार अपने अगले राउंड पर पहुंच चुकी है और ये जो राउंड the round SAINIK SCHOOL की ई काउंसलिंग आगे बढ़ रही है, उसी के साथ जो सवाल है वो भी एक के बाद एक नए नए स्टेप लेकर के आगे बढ़ रहे हैं। कई सारे पेरेंट्स का ये मानना है कि उनके बच्चे को जो डिजायर्ड SAINIK SCHOOL था वो तो नहीं मिला, लेकिन क्योंकि अभी भी कुछ सैनिक स्कूल्स में वैकेंसीज बची हुई हैं, तो क्या हमें फिर से ई काउंसलिंग के अगले राउंड के लिए ट्राई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। और इसी को लेकर के आज मैं आपके सामने आया हूं आपको ये जवाब देने कि ये जो ई काउंसलिंग है, क्या ये आपके लिए एक ट्रैप तो नहीं बन गई है या फिर आपको इसमें फिर से जी जान से जुड़ जाना चाहिए। उससे पहले आपके लिए जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट खबर है वो ये है कि ये कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स हैं जो कि SAINIK SCHOOL की वेबसाइट्स पर है और लेटेस्ट डेट आपको यहां पर मिलेगी। ये SAINIK SCHOOL की ई काउंसलिंग के शेड्यूल हैं जो कि एक, दो, तीन, चार से लेकर पांचवें राउंड तक पहुंच चुके हैं। चार तारीख को ये आया है आठ बजे और इसकी रजिस्ट्रेशन जो डेट है वो सेवंथ ऑफ जुलाई है। इसके अलावा सीट एलोकेशन और रिजल्ट डेट है इलेवेंथ ऑफ जुलाई। इसके अलावा last date to accept the allotted school है इस बार फोर्टीन्थ ऑफ जुलाई। तो ये इंपॉर्टेंट डेट्स तो हैं और ये फिफ्थ राउंड की काउंसलिंग भी चल रही है, लेकिन पूरी की पूरी स्थिति क्या है उसके बारे में अगर मैं बात करूं तो फिर से हमें ये जानना होगा कि ये ई काउंसलिंग की प्रोसेस में होता क्या है। इस ई काउंसलिंग की प्रोसेस में आपको कुछ SAINIK SCHOOL अलॉट किए जाते हैं बेस्ड ऑन your marks या फिर आपकी जो भी मेरिट बनी थी उसके हिसाब से आपको SAINIK SCHOOL अलॉट किए जाते हैं। जो राउंड वन की SAINIK SCHOOL की ई काउंसलिंग थी, उस राउंड वन की SAINIK SCHOOL की ई काउंसलिंग में सबसे बेस्ट जो कैंडिडेट है प्लस जिन्होंने सबसे बेस्ट तरीके से अपनी प्रायोरिटीज को फुलफिल किया था, उनको सारे SAINIK SCHOOL मिल चुके हैं। और इस तरीके से हमने देखा है कि बहुत सारे बच्चे जो डिजर्विंग थे वो शुरुआत में ही क्लियर कर चुके हैं। अब ये जो राउंड फाइव तक का मामला आया है, यहां पर आपको मिलते हैं गिने चुने कुछ SAINIK SCHOOL और आपको मिलते हैं गिने चुने कुछ मेरिट लिस्ट के कैंडिडेट। मैं यहां पर उन पेरेंट्स को एड्रेस करने के लिए आया हूं जिनके पास अभी अटेम्प्ट बाकी हैं, यानी कि आपके पास आने वाले जो दिसंबर में जिसका एप्लीकेशन फॉर्म आने की संभावना है और जनवरी में जिसका एग्जाम होने की पूरी की पूरी संभावना है, उस SAINIK SCHOOL के एग्जाम के लिए अगर आपके बच्चे के पास अटेम्प्ट बचे हुए हैं तो आपको क्या करना चाहिए।
मेरी यहाँ पर आपको सुझाव एक तौर पर यह रहेगा या मेरी राय ये रहेगी कि जिन बच्चों के अटेम्प्ट अभी शेष हैं उनको अपनी प्रिपरेशन में जुट जाना चाहिए, बशर्ते इसके कि वो इस बात का ध्यान रखें कि क्या राउंड फाइव में मुझे कोई SAINIK SCHOOL मिल पाएगा या नहीं, या राउंड सिक्स या आने वाले बहुत सारे राउंड्स तक वो इसी जद्दोजहद में रहे कि क्या कोई SAINIK SCHOOL मिलने वाला है, नहीं मिलने वाला है। आपको ये बात ध्यान में रखनी होगी कि this is a kind of a psychological battle you are going with. एक तरीके का मनोवैज्ञानिक दबाव भी इससे बनता है। एक बच्चा जिसको यह उम्मीद है कि उसे शायद कोई SAINIK SCHOOL मिल जाएगा, वो शायद अपनी पढ़ाई पर उतना ध्यान न दे पाए, और अगर राउंड दर राउंड आप इसी तरीके से आगे बढ़ते रह रहे हैं और आपको आपका डिजायर्ड SAINIK SCHOOL नहीं मिल रहा है, तो उसके बाद आप फिर से थक हार कर अपनी उस तैयारी पर ही जुट जाते हैं। कई सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्हें शायद स्कूल अलॉट हो जाता है तब भी वो अगले अटेम्प्ट के बारे में सोचते हैं। तो मेरा यहाँ पर सीधा साधा और एक साफ सुझाव आपके लिए है कि if you have attempt left for the Sainik School, then you should try for the next attempt, because after the fifth round of e-counseling, if you are not selected, then there is a good chance that you can be selected in the next round of the examination. आप उसमें पुरजोर तरीके से फिर से अगर अपने आप को जोड़ देंगे तो हो सकता है आपको अगले बार जो राउंड चल रहे हैं उनमें शुरुआती राउंड्स में ही सफलता मिल जाए। इसके अलावा हम ये भी जानते हैं कि जितने भी SAINIK SCHOOL हैं उन सभी SAINIK SCHOOL की लिस्ट में सारे के सारे SAINIK SCHOOL ऐसे नहीं होते हैं जहां पर हम अपनी एजुकेशन को कंडक्ट करना चाहेंगे। कुछ ऐसे SAINIK SCHOOL हैं जिनके बारे में हम पिछले वीडियोस में बात कर चुके हैं, जहां पर अगर आपका एडमिशन होता है तो that will be well and good. लेकिन इसके अलावा जैसे न्यू सैनिक स्कूल्स को लेकर के अभी तक हमने आपको कोई जानकारी नहीं दी है, because उन SAINIK SCHOOL के अपेक्षा हमें लगता है कि आप अपने स्तर से जो भी एजुकेशन ले रहे हैं वो बेटर रहेगी। उसी तरीके से और ओल्ड SAINIK SCHOOL में भी सारे के सारे SAINIK SCHOOL ऐसे नहीं होते हैं जिन पर शायद आपको एजुकेशन वाइज इतना ज्यादा फोकस करना चाहिए, खासतौर पर तब जब आपके अटेम्प्ट बचे हों, जब आप एक अच्छे SAINIK SCHOOL पर एडमिशन ले सकते हो। देखिए, पूरी की पूरी जद्दोजहद पेरेंट्स की यही रहती है कि उनके बच्चे को एक अच्छी एजुकेशन मिले, एक अच्छे संस्थान से उन्हें एजुकेशन मिले, ताकि आने वाले भविष्य को उनको एक तरीके से सिक्योर कर सके। लेकिन यहाँ पर अगर आप कॉम्प्रोमाइज करते हुए राउंड फाइव तक जा रहे हैं, और कई सारे वीडियोस भी यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं जिसमें ई काउंसलिंग की अगले राउंड पर कितनी सीट बची है, इसमें आपका सिलेक्शन हो गया तो क्या होगा। अल्टीमेटली आपका किसी SAINIK SCHOOL में सिलेक्शन हो भी जाता है तो उस SAINIK SCHOOL में आपको क्या एडमिशन चाहिए था, क्या जब आपने एग्जाम दिया था तब उस SAINIK SCHOOL को आप सोच भी रहे थे, ये सब बातों को भी आपने ध्यान देना होगा, because ये एक तरीके का ट्रैप बन सकता है आपके लिए। This e counselling process is well and good within the domain of All India Sainik School Society. वो सारे के सारे SAINIK SCHOOL में जरूरी छात्रों को भरना चाहते हैं, लेकिन आप इंडिविजुअल लेवल पर अगर देखें तो आप इस ट्रैप में फंस रहे हैं कि मुझे कोई ना कोई SAINIK SCHOOL मिल जाए, जबकि आपके पास अभी मौका है कि आप अगले बार और अच्छी तैयारी से एक बेटर SAINIK SCHOOL को डिजर्व कर सकते हैं। और इसी बात को मैं यहां पर रेखांकित करना चाहता हूं। कम से कम आपके पास अभी छह महीने का समय बचा है।
These six months are very crucial for you, especially if you have achieved something in the late, जो पिछला SAINIK SCHOOL का एग्जाम था उसमें अगर आपने कुछ ना कुछ अचीव किया है तो वो रिदम आपका बना रहना बहुत जरूरी है, वो कंसिस्टेंसी आपकी बनी रहनी बहुत जरूरी है। अदरवाइज ये जो ई काउंसलिंग का ट्रैप है और इसमें बच्चे के ऊपर भी असर पड़ता है, और अगर वो ई काउंसलिंग में अगले स्कूल में मुझे होगा या नहीं होगा इस बात पर ही जो पेरेंट्स हैं उनकी चर्चा को सुनता है तो उसकी जो पढ़ाई है वो कहीं ना कहीं डिस्टर्ब होती है। तो अगर पेरेंट्स चाहते हैं कि वो ई काउंसलिंग की जद्दोजहद में जूझते रहें तो वो अपने स्तर से इस कार्य को कर सकते हैं, लेकिन बच्चे के लिए यहाँ पर लाउड एंड क्लियर मैसेज हो जाना चाहिए कि इन छह महीनों में उसने अपनी पूरी जान लगानी है, उसने पढ़ाई को एक तरीके से आत्मसात कर लेना है और जो अगला एग्जाम जो कि मोस्ट प्रोबेबली जनवरी 2025 में होगा उसके लिए अपनी कमर कस लेनी है। अदरवाइज इसी तरीके के ट्रैप में हो सकता है कि आप अगले बार भी फंसें, क्योंकि आप लेट तैयारी करेंगे और लेट एग्जाम देंगे तो आपके मार्क्स भी उसी अकॉर्डिंग आएंगे और फिर से आप राउंड फोर राउंड फाइव तक जाते ही रहेंगे। तो मेरी यहाँ पर यही एक तरीके से आपको सुझाव है कि ई काउंसलिंग की प्रोसेस से जरूर जुड़े रहें, उससे अपडेट होते रहें। इसलिए मैंने आपको शुरुआत में इंपॉर्टेंट डेट्स भी बता दी थी, लेकिन उसके साथ साथ आप इस बात का भी ध्यान रखें क्योंकि ये समय बीत चुका है, आपको अगले एग्जाम के लिए भी तैयारी करनी है जिनके अटेम्प्ट बचे हैं। जिन बच्चों के अटेम्प्ट नहीं बचे हैं वो चाहें तो बिल्कुल SAINIK SCHOOL की जो ई काउंसलिंग के राउंड्स हैं उनमें अपनी किस्मत आजमा सकते हैं, लेकिन इसके अलावा भी आपकी एजुकेशन यहाँ पर हैम्पर नहीं होनी चाहिए। That is the message I want to convey to all the parents and the all the students, और यही बात मैं आपको यहाँ पर कहने के लिए भी आया हुआ था। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको कुछ इन्फॉर्मेशन, कुछ एक क्लैरिटी मिली होगी ई काउंसलिंग को लेकर के, और इसीलिए हम आपके साथ अब ई काउंसलिंग को लेकर के ज़्यादा वीडियो नहीं ला रहे हैं, बिकॉज जो हमारा वक्तव्य है वो आपके लिए लाउड एंड क्लियर यहाँ पर मौजूद है। तो इसी तरीके के अन्य वीडियो के साथ फिर से हम आपसे जुड़ेंगे किसी अगले नए वीडियो में। तब तक के लिए आप इसी तरीके से अपना ख्याल रखें and all the best to all of you. Take care and bye bye.